हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki Rasoi में। गाइस, आज हम लेकर आए भिंडी की बहुत टेस्टी सी यम्मी सी सब्जी जो कि आप लोगों ने पहले नहीं देखी होगी कि आ, आज हम इस भिंडी की सब्जी में पानी भी यूज़ करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे हमें यूज़ करनी है। आ, क्योंकि आप लोगों को पता है कि भिंडी में पानी नहीं ऐड किया जाता है, मगर आज हम पानी यूज़ करेंगे और आपकी भिंडी बिल्कुल भी लसलसी नहीं बनेगी, बहुत अच्छी बहुत अमेजिंग बनेगी। तो देखिए भिंडी को हमने सीधा सीधा काट लिया है बड़ा बड़ा सा। अब हम प्याज ले लेंगे, तो दो प्याज ले लिए नॉर्मल, और इसे हम रफली चॉप कर लेंगे क्योंकि इसे हम ग्राइंड करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या करना है। इस तरह से हमने रफली चॉप कर लिया है। अब इसमें हम मसाले कुछ डाल लेते हैं। ये हमने डाल दिया है हाफ टेबल स्पून कलौंजी यानी काला जीरा, जिसको कलौंजी बोलते हैं, मगरैल सीड। ये डाल दिया हाफ स्पून जीरा साबुत। और अब डाल देंगे ये धनिया पाउडर, हमारे पास पिसा रखा था वही हमने ऐड कर दिया है दो स्पून। और ये ले लिया हमने सौंफ हाफ स्पून, इनको हमने देखिए दरदरा पीस लिया है। क्यों? क्योंकि अगर आप मसाले के साथ पीसोगे ना तो दरदरा नहीं पीसेगा, इसलिए सॉरी एकदम बारीक नहीं पीसेगा, तो हमको हल्का सा बारीक और हल्का सा दरदरा चाहिए। तो देखिए प्याज डाल दिया है, ये डाल दिया है करी लीव्स, कुछ हमारे पास ड्राई रखी थी करी लीव्स, उनको ऐड कर देंगे इसमें। और अब हमें क्या करना है, देखिए देखिए हमारे पास लाल मिर्च गैस ख़त्म हो गई थी, ध्यान भी नहीं दिया, ना लाल मिर्च रह गई थी ना हरी मिर्च रह गई थी। तो हमारे पास मसाला नमक पिसा हुआ रखा था, इसमें मिर्च वगैरह थी काफ़ी, यही हमने अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दी है। अगर आपके पास आ, मिर्च हो तो आप मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालकर पीस लीजिएगा। ये देखिए ग्राइंड कर लिया हमने अच्छे से। अब देखिए नमक हमने मसाला नमक डाला था तो नमक हम नहीं ऐड करेंगे सब्जियों में, अपनी सब्जी में आप नमक ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। बस और कुछ नहीं करना है। उसमें डाल देंगे, देखिए हमने डाल दिया है अपना मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि ये सारी चीज़ें सब्जी अक्सर कर मस्टर्ड ऑयल में अच्छी लगती है और हमारे यहाँ मस्टर्ड ऑयल में ही सब्जी बनती है जो कि हेल्दी होती है। तो देखिए जो भिंडी हमने कट करके ले रखी थी इनको हम फ्राई कर लेंगे। देखिए गाइस इसको फ्राई करने से होगा ये कि आपकी भिंडियाँ जो होंगी लसलसी नहीं होंगी बिल्कुल भी, काफ़ी अच्छी बनकर आएंगी। तो ये देखते हैं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान और रखें कि भिंडियों को धुलने के तुरंत बाद आप कट ना करें भिंडियों को सब्जी के लिए, आप उसको 10 से 15 मिनट के लिए रख दें जिससे कि वो हल्की सी ड्राई हो जाएं। अगर जल्दी है आपको तो आप कपड़े से पोंछ भी सकती हैं। तो देखिए दो मिनट इसको फ्राई किया है, ज़्यादा नहीं फ्राई किया है, और आपकी भिंडियाँ एकदम तैयार हैं बनने के लिए। इसमें देखिए दो स्पून के करीब ऑयल और डाल दिया है। ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं करेंगे हम सब्जियों में, मगर लास्ट में देखिएगा ऑयल ही ऑयल होगा। देखिए ये सारे मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम फ्राई कर लेंगे। अभी देखिए मसाला भुन रहा है तो आपको लग रहा होगा इसमें ऑयल तो है ही नहीं बिल्कुल, मगर लास्ट तक देखिएगा कि सब्जियों सब्जी में बहुत सारा ऑयल होगा आपके। तो ये देखिए इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सा ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे, इस तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए फ्राई हो चुका है अच्छे से मसाला। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें अपनी भिंडियाँ ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से सिंपल भिंडियाँ ऐड कर देंगे, ज़्यादा कुछ नहीं करने वाले हैं हम। तो नमक हम पहले ही डाल चुके थे और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है हमको। तो अब हम क्या डालेंगे, इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से मसाले में। तो ये देखिए इस तरह से। अब यहीं पर हमको डालना होगा थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अगर आप खट्टा पसंद करते हैं तो इसमें हम डालेंगे अमचूर पाउडर। देखिए नमक हम ऐड कर चुके हैं पहले ही। ये देखिए थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं। तो आपके पास अगर कच्ची कच्ची कैरी रखी हो तो वो भी आप ऐड कर सकती हैं। तो हमने अमचूर पाउडर डाल दिया है थोड़ा सा और उसको मिक्स करते हुए पकाएंगे। अब इसमें देखिए पानी डाल देंगे, दो से तीन स्पून पानी ऐड करेंगे। उसके बाद इसको हम ढक कर पका लेंगे। देखिए पानी ऐड करने से ये होगा ना, हमारी भिंडियों पर मसाले की कोटिंग अच्छे से हो जाएगी, क्योंकि हमने भिंडियों को पहले से ही फ्राई करके रखा था। तो गाइस इसमें पानी नहीं निकलेगा ज़्यादा और लिसलिसा सा नहीं होगा। तो देखिए भिंडी हमारी बनकर तैयार है दो मिनट में। तो ये अच्छे से कुक हो चुकी है। इस ये देखिए इस तरह से हम चलाते हुए पका लेंगे। ये देखिए। तो अगर हमारी ये वीडियो आपको लोगों को अच्छी लग रही हो तो please guys like subscribe and share करिएगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों को ये सब्जी कैसी लगी। आप देख सकती हैं कि अभी ऑयल मसाले में बिल्कुल नहीं दिख रहा था, मगर आप सब्जी बना रहे हैं तो आप देख सकते हैं सब्जी में हमारे ऑयल परफेक्ट मात्रा में है। ये इसलिए क्योंकि हमने भिंडी को ऑयल में भूनना था, इस वजह से हमारी भिंडियों ने काफ़ी ऑयल सोक कर लिया था, ठीक है, मतलब अपने हिसाब से ऑयल ले लिया था। तो देखिए भिंडी को हमने कट करके देखना है इस तरह से। अगर आपकी भिंडी भिंडी कट हो जाती है अच्छे से तो आपकी भिंडी पक चुकी है। तो देखिए पक चुकी है, हम इसे सर्व कर रहे हैं। पूड़ी, पराठा, नान नान, चपाती किसी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी और बहुत ही यम्मी लगने वाली आपकी भिंडी। इस तरह से हमारे स्टाइल में बनाकर देखिए, एक बार जरूर बनाकर देखिए। जो बच्चे खाते नहीं होंगे भिंडी वो भी खाने लगेंगे, एकदम से टेस्टी और डिलीशियस भिंडी। इसे आप मसाला भिंडी भी बोल सकते हैं और सूखी bhindi fry भी बोल सकते हैं। तो I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ।